हेलो दोस्तों, खोज चैनल में आपका स्वागत है। खोज चैनल आज आपके लिए बहुत ही rochak kahani लेकर के आया है, जिस कहानी का नाम है laalchi brahman. एक बार किसी जंगल में एक वृद्ध शेर रहता था। वह इतना कमजोर हो गया था कि अधिक दूर तक चल फिर नहीं सकता था। उसमें शिकार करने की शक्ति भी नहीं रह गई थी। उसे कई कई दिन तक भूखों रहना पड़ता था। वह रास्ते के किनारे पेड़ के नीचे पड़ा रहता था और पड़ा पड़ा मक्खियां मारता रहता था। भूख के कारण उसका बुरा हाल हो जाता था। बुढ़ापे के कारण उसके गाल पिचक गए थे। एक दिन वह जंगल में घूम रहा था। घूमते घूमते उसे सोने का एक कंगन मिल गया। कंगन पाकर वह बहुत खुश हुआ। उसके दिमाग में एक विचार आया। उसने सोचा, क्यों ना आज एक महात्मा बना जाए। उसने एक मुट्ठी भर राख ली और उसे अपने चेहरे तथा शरीर पर मल लिया। उसने अपने माथे पर बड़ा सा लाल तिलक लगाया, गले में एक मोटी सी माला डाल ली। अब वह पूरा धार्मिक और पवित्र दिखाई पड़ने लगा था। मानो आज वह हिंसा को त्याग कर अहिंसा का पुजारी जैसे पूरा ही महात्मा बना हो। वह पेड़ के नीचे बैठकर मन ही मन शिकार की प्रतीक्षा करने लगा और ऊपरी मन से सीताराम सीताराम कहने लगा। संयोगवश एक ब्राह्मण उस रास्ते से भिक्षा पान करके आता हुआ दिखाई दिया। शेर ने जैसे ही उसे देखा, वह और जोर जोर से सीताराम सीताराम कहने लगा। जैसे ही ब्राह्मण की नजर शेर पर पड़ी, उसके देवता कूच कर गए। शेर ने उसे ढांढस बंधाते हुए कहा, डरो मत वत्स, मेरे पास आओ और कुछ पुण्य प्राप्त करो। मैं तुम्हें कोई हानि नहीं पहुंचाऊंगा। निर्भय होकर मेरे पास आओ। ब्राह्मण डर के कारण अपने स्थान से तनिक भी ना हिला। शेर फिर बोला, मैं जानता हूं कि मैंने अपने पिछले जन्म में बहुत पाप किए हैं, पर अब मैं उन पापों का प्रायश्चित करना चाहता हूं। मेरे पास एक सोने का कंगन है, जिसे मैं किसी निर्धन व्यक्ति को दान करना चाहता हूँ। जान पड़ता है आप गरीब हैं, गरीब के साथ साथ आप ब्राह्मण भी हैं, इसलिए मैंने आपसे कहा है। ऐसा कहकर उसने सोने का कंगन ब्राह्मण को दिखाया। ब्राह्मण लालची और पेटू तो होते ही हैं। कंगन देखकर ब्राह्मण के मन में लालच आ गया। उसने कहा, मैं इस कंगन को अपने हाथ में लेकर देख सकता हूं? हाँ हाँ, क्यों नहीं, शेर ने उसका उत्साह बढ़ाते हुए कहा। तुम चाहो तो इसे ले भी सकते हो। वत्स, आप ब्राह्मण हैं। आप ब्राह्मण होने के नाते पहले उस सामने वाले तालाब में स्नान करके आओ और कंगन को प्राप्त करो। मुझे भी पिछले जन्म के पापों से छुटकारा मिल जाएगा। ब्राह्मण शेर की बात को सत्य मानकर सामने वाले तालाब पर स्नान करने चला गया। जैसे ही उसने तालाब में प्रवेश किया, वह दलदल में धंसता चला गया। शेर भी धीरे धीरे चलकर तालाब पर जा पहुंचा। अवसर पाकर शेर ने ब्राह्मण पर छलांग लगा दी, उसको मारकर दलदल से बाहर खींच लाया और बैठकर आराम से खाने लगा। शेर भूखा तो था ही, भूखा होने के कारण वह सारे ब्राह्मण को चट कर गया। बेचारे ब्राह्मण को लालच के कारण अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ा। वास्तव में लालच एक बुरी बला है। लालच के कारण मनुष्य मुसीबत में पड़ जाता है, उसका विवेक नष्ट हो जाता है, उसकी मानसिक शक्ति क्षीण हो जाती है, जिससे वह उचित अनुचित का भेद नहीं जान पाता और मनुष्य जीवन भर या तो पछताता है या फिर उसे यमराज के दर्शन करने पड़ते हैं। इसलिए मनुष्य को लालच त्याग करके अपने कल्याण का मार्ग ढूंढना चाहिए। शिक्षा। दोस्तों, मानव को कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। लालच व्यक्ति का विवेक नष्ट कर देता है।